आप ग्लोबल मार्केट सिचुएशंस के हालात देखेंगे, इंडेक्सेस के भी अगर आप, तो हेलो एवरीवन, Bull Founder में एक बार फिर से आप सबका welcome है। मुद्दे की बात करेंगे, क्या ये तेजी हमें कंटिन्यूसली दिखाई देने वाली है? मतलब ये कि जो बुलिश मार्केट हमें देखने को मिला है फ्राइडे के दिन, वो तेजी हमें कंटिन्यूसली दिखाई दे सकती है या फिर कोई धोखा साबित हो सकता है हमारे लिए, जिससे अभी हमें संभल जाने की जरूरत है। बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे और बिल्कुल सिंपल एंड सरल भाषा में करेंगे, जिस तरह से हमें आसानी से समझ में आ सके। तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो कंप्लीट वीडियो है सिर्फ और सिर्फ आपके एजुकेशन पर्पज से रिलेटेड है, आपके पेपर ट्रेडिंग से रिलेटेड है। अगर आपको कहीं इन्वेस्ट करना है तो पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस जरूर ले लेना। तो यहां पर मैं डायरेक्ट bank nifty के चार्ट पर आ गया हूं, लेकिन bank Nifty से पहले हमें समझने की जरूरत है निफ्टी की साइकिल को। आपसे पहले अगर मैंने अपने आ, मेरे लाइव सेशन के अंदर एक चीज नोटिस करी हो तो मैंने आपको ये बात कही थी कि प्राइस इस ब्रैकेट से अगर किसी भी तरफ हमें डायरेक्शन लेता हुआ नजर आएगा तभी हमें इसमें एक बुलिश मूव देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर चैनल ब्रेकआउट स्ट्रेटेजी के इंडिकेटर ने भी हमें एक बाय सिग्नल दे दिया है कि मतलब यहां से हमें बुलिश मूव देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर मैं इससे और ज्यादा डीप जाने की बात करूं तो मैं गलत नहीं रहूंगा। मतलब मैं बात करना चाहूंगा ग्लोबल मार्केट के दिग्गज इंडेक्स डाउ जोन्स इंडस्ट्री के बारे में, क्योंकि यहां पर भी ऑलमोस्ट इसी तरह का स्ट्रक्चर हमें देखने को मिल रहा है। अगर आप ये तीन रेड कैंडल देख रहे हैं, पहले तो मैं इन सबको डिलीट कर देता हूं क्योंकि अब से पहले जो ब्रैकेट सिचुएशंस बनी हुई थी वो अब तक ड्रॉ है, तो पहले मैं इन सबको डिलीट कर देता हूं। Then फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि क्या सिचुएशंस हमें देखने को मिल रहे हैं। अगर ये आप ये तीन वाले कैंडल देख रहे हैं, रेड रेड एंड रेड, इसी तरह से मैं अगर आपको निफ्टी के चार्ट पर ले जाकर के दिखाना चाहूंगा, ऑलमोस्ट इसी तरह के कैंडल्स देखने को मिलेंगे, रेड, छोटा रेड, फिर बड़ा रेड, कंटिन्यूसली तीन रेड हमें देखने को मिले और ऑलमोस्ट प्राइस इसी तरह के स्ट्रक्चर में अब हमें आता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन यहां से हमें अंदाजा लगाने को मिल जाता है, इसीलिए मैं बार बार कहते, कहते रहता हूं कि डीजेआई डाउ जोन्स इंडस्ट्री को जरूर नोटिस किया करें, क्योंकि वो हमसे एक कदम आगे परफॉर्म करता हुआ नजर आता है और उसकी मदद से हमारे मार्केट में हमें अच्छा बुलिश परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। उसकी मदद से हम काफी ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देख सकते हैं। यहां पर भी रेड, छोटा रेड एंड बड़ा रेड। प्राइस इस एरिया में कहीं पर भी रुका नहीं है, प्राइस काफी अच्छा बुलिश मूव लेकर के ऊपर की तरफ निकल गया है। मतलब यह कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी यही बन रही है कि मंडे मार्केट हमें अच्छा बुलिश मूव लेता हुआ नजर आ सकता है। तो गाइज यहां पर अब ध्यान रखिएगा कि किस तरह से हम नेक्स्ट लेवल को मार्क कर सकते हैं। अगर आप निफ्टी में ट्रेडिंग करना चाहते हैं, मैं bank Nifty की तरफ भी लेकर के जाऊंगा, लेकिन इस बात का बहुत ज्यादा ख्याल रखना चाहिए कि bank Nifty से ज्यादा हमें पहले दूसरे इंडेक्सेस पर नजर डालना चाहिए ताकि हमें मदद मिल सके bank Nifty में और भी ज्यादा बड़े और अच्छे टारगेट अचीव करने में। तो ध्यान रखिएगा जो प्रीवियस कैंडल है, जैसे ही ये ब्रेक होगा, ध्यान से सुनिएगा, प्रीवियस अगर कैंडल नीचे से ऊपर की तरफ ब्रेक हो जाएगा तो यकीन मानिए बहुत ही शानदार अच्छा बुलिश मूव देखने को मिलने वाला है। मतलब 17,400 का जो लेवल है, 17,400 का जो लेवल है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल निकल करके आ रहा है। अगर ये इस लेवल पर आ जाता है तो फिर काफी अच्छी रैली हमें देखने को मिलने वाली है। मतलब ये कि जो बुलिश मूव हमें दिखाई दिया है ये कंटिन्यूसली अच्छा बुल परफॉर्म हमें करता हुआ नजर आ सकता है। तो यहां पर हमारे पास बाइंग अपॉर्चुनिटीज बनती है कोई भी सेलिंग अपॉर्चुनिटीज बन ही नहीं रही है। इसके पीछे का एक और कारण है, मैं आपको वो भी बताना चाहूंगा। उसके लिए मैं आपको डायरेक्ट लेकर के चलूंगा ट्रिगर टैब की वेबसाइट पर। जैसे कि मैं आपके सामने आ गया हूं ट्रिगर टैब की वेबसाइट पर, और यहां पर ट्रिगर टैब स्कैनर पर मैं जाऊंगा और मार्केट मोड पर मैं जाऊंगा। और जैसे ही यहां पर आता हूं तो यहां पर हमें क्या देखने को मिल रहा है, मार्केट मोड क्या बन चुका है, अभी ग्रीड में आ चुका है। अब से पहले फेयर था और वेरी एक्सट्रीमली फेयर था। मतलब ये कि जब इस तरफ कांटा अगर होगा तो हमें मान के चलिए मार्केट बियरिश परफॉर्म करता हुआ नजर आएगा, और जब कांटा इस तरफ आ जाता है ना तो बहुत ही अच्छे बुलिश मूव हमें देखने को मिलते रहते हैं। अभी ग्रीड पर आया है, उसके बाद फिर एक्सट्रीम ग्रीड पर आने में अभी समय लग सकता है, लेकिन मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि ये आता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो गाइज ये था ओवरऑल इस तरह का व्यू। तो मैं फिर से आ गया हूं आपको निफ्टी के चार्ट पर लेकर के। तो यहां पर हमें बुलिश मूव ही देखने को मिलेगा। 17,400 का लेवल अगर नीचे से ऊपर की तरफ ब्रेक होगा तो एज अ बायर हम यहां पर परफॉर्म करने वाले हैं। टारगेट 100 पॉइंट्स का लेकर के चल सकते हैं, स्टॉप लॉस 50 पॉइंट्स के एसएल के साथ ट्रेड कर लीजिएगा। अब मेन मुद्दे की बात जिसके लिए आप आए हैं यहाँ पर bank Nifty, bank Nifty की तरफ मैं लेकर के आया हूं। और यहां पर एक चीज, एक साइकिल मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो निफ्टी में मैं नहीं दिखा सका क्योंकि bank Nifty में आपको दिखाना जरूरी लगा मुझे। यहां पर देखिए अब से पहले जो कॉन्सेप्ट यूज हो रहा था वो यूज हो रहा था लोअर लोज वाला कॉन्सेप्ट। देखिए यहां पर मैं आपको कंटिन्यूसली अपनी लाइव वीडियोस के अंदर बताते हुए चल रहा था। मतलब ये कि अब से पहले क्या हो रहा था, जितने भी लो बन रहे थे प्रीवियस लो से ज्यादा बड़े लो हमें देखने को मिल रहे थे, और प्रीवियस हाई जो थे ना वो पिछले हाई से हमें ज्यादा छोटे देखने को मिल रहे थे। ये एक साइकिल चली हुई आ रही थी, लेकिन ये साइकिल अब ब्रेक हो चुकी है, इसीलिए मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि यहां पर अब हमें बुलिश मूव, बुलिश मूव देखने को मिल सकता है। अब ये साइकिल कैसे ब्रेक हो गई है इस बात को भी आप ध्यान से समझ लीजिए। यहां पर मैंने क्या कहा था अपने पिछले लाइव सेशंस में भी कि अगर कोई लो, आ, कोई हाई ब्रेक हो जाता है, मतलब कोई नया हाई बड़े हाई बन जाता है, जैसे कि यहां पर हाई था, ये छोटा हाई था, अगर ये हाई ब्रेक हो जाता ना तो फिर यहां पर मार्केट बुलिश हो सकता था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि ये लोअर लोज वाली साइकिल चल रही थी। लेकिन यहां पर प्राइस ने लो लगाया, अगेन इसमें हाई मूव देखने को मिला, अगेन फिर लो जो देखने को मिला ना वो, और अगेन इसमें हाई रिकवरी। मतलब ये कि जो प्रीवियस लो था वो ब्रेक नहीं हुआ और यहां पर जो नया हाई बना था वो हाई यहां पर बनकर के ब्रेक हो चुका है। मतलब ये कि अब यहां पर हमें हायर हाइज वाली साइकिल देखने को मिल सकती है। अगर गिरावट आती है तो कुछ अच्छा बुलिश मूव आने के बाद नेक्स्ट डे तो मैं मंडे मतलब अच्छा बुलिश मूव ही एक्सपेक्ट कर रहा हूं। यहां पर बुलिश मूव आने के बाद फिर एक गिरावट हमें आ सकती है और रिकवरी मतलब गिरावट हमें कहां पर देखने को मिल सकती है, वो ये ट्रेंड वाली लाइन हमें देखने को मिल रही है। तो यहां पर हमें एक गिरावट वाला माहौल देखने को मिल सकता है। और अगर मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट करके लेकर चलूं तो आपको थोड़ा सा और बारीकी से मैं आपको समझाना चाहूंगा कि प्राइस काफी ज्यादा टाइम से इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था। ये जो ब्लू वाली लाइन देख रहे हैं ना, यहां पर आया गिर गया, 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 यहां पर आकर के फिर से गिर गया। लेकिन यहां पर ये ट्रेंड लाइन से फिर से नीचे की तरफ आ सकता है, लेकिन इस बार हायर राइज वाला कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है। मतलब ये कि इस तरह से रिकवरी आने के बाद यहां पर अगेन फिर यहां पर बाइंग अपॉर्चुनिटीज बनेगी और यहां से फिर एक अच्छा बुलिश मूव, एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को हमें इसमें मिल सकता है। तभी ट्रिगर टैप पर हमें मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है एक्सट्रीम ग्रीड वाला माहौल देखने को मिले। तो नेक्स्ट डे हम एक तरह की कंफर्मेशन के लिए जरूर रुकेंगे। साथ ही साथ यहां पर जो चैनल चली आ रही है वो फाइव डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर हमें सस्टेन करते हुए दिखाई दे रही है। तो ये मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी बनती है कि मंडे मार्केट हमें अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है और अच्छा बुलिश मूव देखने को मिल सकता है। तो अब हमें मंडे कहां पर बायर होकर के ट्रेडिंग करना चाहिए, तो ध्यान रखिएगा जैसे ही प्रीवियस कैंडल क्लोज होगा तो हम यहां पर एज अ बायर परफॉर्म कर सकते हैं। और जिसके लिए जो लेवल निकल करके आ रहे हैं फोर्टी थाउजेंड सेवन, एक मिनट में देख लेता हूं परफेक्टली फोर्टी थाउजेंड सेवन फिफ्टी के अप्रोक्सीमेट आ रहा है। तो मैं यहां पर लिख करके दे देता हूं फोर्टी थाउजेंड सेवन फिफ्टी का लेवल अगर नीचे से ऊपर की तरफ ब्रेक होगा तो हम एज अ बायर यहां पर परफॉर्म करने वाले हैं। टारगेट जो रहेगा वो हमारा 250 पॉइंट्स, मतलब 250 पॉइंट्स के टारगेट के लिए यहां पर हम ट्रेड करने वाले हैं। और ऑलमोस्ट यहां पर जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 100 पॉइंट्स के एसएल के साथ हम यहां पर ट्रेड करेंगे। इस बात का बहुत ज्यादा ध्यान रखिएगा कि ये जो करने वाले मैं बोल रहा हूं ये मैं अपने लिए कर रहा हूं और ये अपने लिए ही करने के लिए मैं आपको बता रहा हूं। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा जो टारगेट रहेगा वो 250 पॉइंट्स का मैंने लिया है और 100 पॉइंट्स के एसएल के साथ मैं यहां पर ट्रेड करने वाला हूं। तो गाइज ये कंप्लीटली सिंपली वे में मैंने आपको बता दिया है। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको बताना चाहूंगा और वो थी ग्लोबल मार्केट सिचुएशंस की। अगर आप ग्लोबल मार्केट सिचुएशंस के हालात देखेंगे तो गाइज कंप्लीटली अभी हमें मार्केट ग्रीन जोन में दिखाई दे रहा है। साथ ही साथ यहां पर इंडेक्सेस के भी अगर आप हालात हालात देखेंगे तो ऑलमोस्ट सभी इंडेक्सेस अभी हमें ग्रीन जोन में दिखाई दे रहे हैं। और टॉप पर हमें दिखाता, दिखाई देता है निफ्टी आईटी, निफ्टी आईटी हमें टॉप पर दिखाई दे रहा है। तो गाइज ये था एक सिंपली वे में मैंने आपके साथ एनालिसिस शेयर करना था, अपने लिए जो एनालिसिस किया था वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं आपके लिए ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को लेकर के आते रहूंगा। चलिए मिलेंगे अब नई जल्द वीडियो के अंदर, अभी के लिए मैं आपसे अलविदा लेना चाहूंगा। Thank you and bye bye.